बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज मैं बनाऊंगी मेरे Husband के लिए Special Machli ka Salan. तो मेरे घर के तरीके से मैं किस तरह से बनाती हूँ ज़रूर देखें और अपने फैमिली में भी सबको खिलाएं। इंशाल्लाह सब लोग आपकी तारीफ़ें करेंगे। तो चलिए टेस्टी और मज़ेदार सी ग्रेवी वाला Machli ka Salan कैसे बनता है देख लेते हैं। Fish ka salan बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक किलो रोहू फिश ली हूँ। आप कोई भी फिश से इसका सालन बना सकते हो। तो इसे पहले अच्छी तरह से हमें साफ कर लेना है और चार से पांच बार अच्छे से पानी से धो लेना है ताकि मछली हमारी अच्छी तरह से साफ हो जाए। तो इसमें हम थोड़े मसाले पहले लगा लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच नमक डालेंगे। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हो। आधा नींबू का रस भी डाल देंगे इसमें। हल्दी से फिश में बहुत ही अच्छा कलर भी आ जाएगा और नींबू डालने से टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाएगा, खट्टा सा थोड़ा सा। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अक्सर हम जब चिकन या मटन बनाते हैं तो पूरे मसाले का फ्लेवर उसमें अच्छी तरह से चला जाता है, क्योंकि मटन और चिकन को हम ज़्यादा देर तक पकाते हैं। और जब हम फिश बनाते हैं तो दस से पंद्रह मिनट में ही फिश गल जाती है, इसीलिए मसालों का फ्लेवर अच्छी तरह से फिश के अंदर नहीं जाता है। इसके लिए इसमें हम नींबू और नमक डाल देंगे ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा फिश के हर पीस में आए। ये देखिए मैंने नमक, नींबू और हल्दी को अच्छी तरह से फिश में लगा दिया है। अब इसे साइड में रख देते हैं ताकि पूरा फ्लेवर फिश के अंदर आ जाए और इसकी ग्रेवी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो ग्रेवी के लिए सबसे पहले हम बिरस्ता फ्राई करेंगे। बिरस्ता बनाने के लिए एक पैन मैंने गैस पे रखा है और उसमें तीन बड़े चम्मच तेल डाले हैं। अब यहाँ पर मैंने दो बड़ी साइज की प्याज को बारीक काट लिया है। प्याज को हमें अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। मैं यहाँ पर बिरस्ते को इस पैन में बना रही हूँ, आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हो। और यही बचे हुए तेल में हम फिश को फ्राई कर लेंगे ताकि जो बिरस्ता हमारा बनके तैयार होगा और बिरस्ते की खुशबू आएगी तो इस तेल में बहुत अच्छी तरह से आती है। तो उसी में फिश फ्राई करेंगे हम तो टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा फिश में। देखिए प्याज को हमें इसी तरह से फ्राई करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। तो इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर में इसका पेस्ट बना लेंगे। बिरस्ते के बचे हुए तेल में ही हम फिश को फ्राई करेंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, फिश में भी नमक और नींबू का रस बहुत अच्छी तरह से जा चुका है। तो फिश को हम इसी तेल में फ्राई कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
मीडियम फ्लेम पर इस फिश को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो मैं इसे धीरे रहकर पलट लेती हूँ। दोनों तरफ से हम इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। मेरे Husband को तो इसका सालन जब मैं इस तरह से बनाती हूँ तो बहुत ही पसंद आता है। ये देखिए फिश फ्राई हो गई है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। फिर बाद में हम इसे मसाले में पकाएंगे। और इसी तरह से सारी फिश को हम फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए फिश हमारी सारी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसकी ग्रेवी बना लेते हैं। तो एक पतीली मैंने गैस पे रखी है और जो फिश हमने फ्राई की थी उसी का तेल डाल देंगे हम। और इसमें दो चम्मच और तेल डाल रही हूँ मैं। एक तेज पत्ता लिया है, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा लिया है और छह से सात काली मिर्ची ली है, ये डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गैस की फ्लेम हम धीमी कर देंगे और इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन को हम एक मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इसके कच्चेपन की जो स्मेल है वो चली जाए। अब यहाँ पर हमने कुछ सूखे मसाले लिए हैं। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। डेढ़ चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, इसका पेस्ट तैयार हो जाएगा। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो हरी मिर्च ली है तोड़कर, ये डाल देंगे। अब ये जो पेस्ट बनाया हमने ये डाल देंगे। इसमें थोड़ा पानी डाल के डाल देंगे ये भी। और इस मसाले को अच्छे से भून लेना है हमें। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मैंने मसाले को तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से भून लिया है। ये देखिए मसाले में से तेल भी निकल रहा है साइड में से। अब जो हमने बिरस्ते को थोड़ा सा पानी डाल के पीसा है वो डाल देंगे। इसमें भी थोड़ा पानी डाल देती हूँ मैं।
ग्रेवी के हिसाब से इसमें नमक डालेंगे। हमने फिश में भी नमक लगाया है तो नमक को देखकर डालना है। बिरस्ता डाले बाद दो मिनट तक हम फिर से मसाले को अच्छे से भून लेंगे। जितना अच्छा मसाला हम भूनेंगे उतना अच्छा टेस्ट सालन में आएगा। माशाल्लाह ग्रेवी हमारी बहुत ही ज़बरदस्त बनी है। ये देखिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट में या ढाबों पे या होटलों में होती है, बस उसी तरह की ग्रेवी बनी है। हमने इसमें जो बिरस्ता डाला है इससे खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। तो जो फिश का सालन खाते नहीं है वो भी बहुत ही शौक से फिश का सालन खाने लग जाएंगे। तो देखिए मसाला तो हमारा अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें हम फ्राई की हुई फिश डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें हम ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि फिश भी हमारी अच्छी तरह से फ्राई होके पक चुकी है। बस इसको हम पाँच से छः मिनट के लिए ही ग्रेवी में पकाएंगे। एक गिलास पानी डाला है मैंने और इसे हल्के हाथों से हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि फिश टूटे नहीं, क्योंकि फिश हमारी ऑलरेडी पक चुकी है, हमने इसे फ्राई कर लिया है। अब गैस की फ्लेम एकदम धीमी कर देंगे हम और पाँच से छः मिनट के लिए इसे ग्रेवी में पकने देंगे। तो फिश का सालन हमारा बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। पाँच मिनट हो चुके हैं, फिश का सालन हमारा बनके रेडी हो चुका है। माशाल्लाह ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है। फिश भी हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है। मैं गैस बंद कर देती हूँ और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। तो गर्मा गर्म हम इसे सर्व कर लेंगे। और ये ग्रेवी देख सकते हो आप हमारी कुछ इस तरह की है। आपको फिश को बहुत जोर से हिलाना नहीं, यानी बहुत जोर से मिक्स नहीं करना है, वरना फिश टूटने लगेगी। तो फिश हमारी यहाँ पूरी तरह से पक चुकी है। तो मैंने गैस बंद कर दिया है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड को बाजरी, मकाई या जवारी की रोटी के साथ Machli ka Salan खाना ज़्यादा पसंद आता है और थोड़ी खिचड़ी मिल जाए तो उन्हें सालन खाने में और भी ज़्यादा मज़ा आ जाता है। और खाते खाते भी मेरी तारीफ़ें करते जा रहे थे। तो बस हम औरतों को यही चाहिए कि वो अपने शौहर का और अपनी फैमिली की पसंद का खाना खिलाए। तो आपको मेरी आज की मछली के सालन की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे याद रखिएगा। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।